हेलो दोस्तो एक्स्टोरिंग प्लेशी चैनल में आपका बहुत-बहुत स्वागत है आज हम फिर साएं हरस्तनापूर हमारी पिछली वेडियो में आपने देखे थे जहन मंदिर और आज हम आए हरस्तनापूर के अंदर जो महाभारत कालीन प्राचेन मंदिर हैं उसके सामने मंदिर देख सकते हैं मेरे पीछे यह मंदिर है और चलिए आपको चल कि अंदर दिखाते हैं कि करें देख सकते हैं आप हम सामने खड़े हैं यह हमारा मंदिर है प्राचीन पांडेशवर महादेव जोति लिंक पर और आप देख सकते हैं बाहर से कैसा दिखता है बहुत ही सुंदर बहुत ही प्राचीन है और आप इसके बारे में आप एक बोर्ड लगाव है इसमें आप पढ़ सकते हैं सारी इसमें इनफॉर्मेशन लिखी और यह आप देख सकते हैं बाहर कितनी सुंदर पेंटिंग बनी है दिवारों का मंदिर बाहर से बहुत सुपसूरत है अभी हम बाद में इस टीले पर जाएंगे यह वो प्राचीन टीला है अभी हम फिलाल आपको मंदिल को अंदर से दिखा देते हैं कि आप बार दीबारे देख सकते हैं इतने अच्छी पेंटिंग है दिवारों पर और उसका में गेट है वो भी काफी खुपसूरत है आप देखिए और चलिए हम मंदिर के अंदर जाते वे आपको दिखाते हैं मंदिर के अंदर यह देखे आप यहां पर कितने सारे बंदर है कि देखे आप यह प्राचीन पेड़ है यह आप जो पेड़ देख रहे हैं साथ अजार साल से भी जादे पुरा ना यह वहीं प्राचीन पेड़ है जिसमें पांडव बच्पन में खेला करते थे उनकी लटाओ को पकर कर दूला करते थे तब से बेड़ी सी स्थिती में खड़ा हुआ है आप देखिए यह पेड़ीस मंदिर के अंदर और हसनापुर के अंदर काफी महत रखता है अब हम जा रहे हैं शिव मंदिर के अंदर और आपको दिखाते हैं हम आपके अंदर में जा रहे हैं और यह हम प्राचीन शिव मंदिर के अंदर एंट्री कर रहे हैं और आप देखिए कितनी प्राचीन मंदर जा है जैसे हमने मंदिर के अंदर एंट्री कई मंदिर अंदर से पोध खुत खुबसूरत अगरते दें हैं और आपे दिके पंदपो की मूर्दिया ओर यहां पे है शी合 लिंग यह भी प्राचीन है इस शीब लिंग की पूजा पांदपो invite लोग आकर करते थे और आप यह Aside प्राचीन है और इनकी शकल पहचारना अब थोड़ा मुश्किल हो गया है मैं आपको नजदीक चल के दिखार देता हूँ यह पांच पांडवो की पांच मुर्थिया है जो वक्त के साथ दुनली पड़ चुकी है और आप यह देखें शिवलिन जो वक्त के साथ पादा रह चुका है यह देखें मापको उसका प्राचीन मुख्य जो रक्ष है वो आपको दिखा देता हूँ इसकी मेन एंट्रिया है तो हमने अंदर से तो देखें ग्याथा तो आम ने सोचा कि बंदिलो चलो पार से भी देख लेता हैं यह जो आप देख रहे हैं जो पॉनों पर कडि़ी यह इस पर पांडवो के पहरेदार बैटके पांडवो की पहरेदार ही किया करते थे यह वह मंदिर में झारते थे इस और आप यहां से पूरे मंस्टर का व्यूद सकते हैं ये प्राचीन को भाया है हमारे सामने और यह देखिए मंदर की बैक साइड के और में गीट है और यह वो रोड गषिर बार से जारी है मंदर के यह जो आप जगें देख पहे हैं यहां पर मुनी बाबा की गुटिया वो करती थी अभी इसका गेट बनता तो उम्हा पर नहीं जा पाए और यह हमारे साब ने वो प्राचीन हुआ जिसमें पंडम वो यहां पर सनान किया करते थे और यह मंदिर की बैक साइड में है मैं चलो इसको नज देख चलके आपको दिखाता हूं यह कुवा भी उस प्राचीन है तो हमने जैसे इसके पास गए तो हमने देखा कि इस कुवे के अंदर अभी भी पानी था और इस पानी को लोग आज इस्तिमाल करते हैं अपने किसी भी तरीके के लोग में चरम लोग में इस कु अब वह सामने देख रहे हैं हम चलते हैं उस वाले अपना जो मुचा टीला है उस पर चलते हैं और यह आप देख सकते हैं आप बारी शुरू हो चुगी है अब चलिए हम इसमें चलते हैं सामने यह प्राचीन जहनती माता शक्ति पीट मंदिर जिसको पांडव टीला बोलत सकते हैं यहां पर एक बोर्ड भी लगावा है उससे पहले मैं आपको दिखा देता हूं यह देखे आप इस पर सारी इंफोर्मेशन पढ़ सकते हैं यह है पांडेश्वर महादेव टेंपल हसनापूर जो की डिक्स्टिक मेरट में पढ़ता है और जो की कैपिटल है पांड आप इसको पढ़ सकते हैं आप चलिए हम अंदर एंट्री करते हैं मंदिर के अंदर अंदर पहुंग जाते हैं और यह रास्ता है आप देखिए मंदिर में पहुंच चुके हैं यह शनी देव का मंदिर है और आप यह देख सकते हैं हमारे सामने और यह आप देख सकते हैं हम जिस तीले के उपर हैं और यह सब प्राचीन समय में यहाँ पर पांडवों के महल हुआ करते थे और यह हम ठीक उनके महल के उपर खड़े वे हैं और यह टीलावसी का ही है यह टोटल महल है जो की लगबग पांस से दस किलोमेटर के एरिया में फैलावा है जंगल के रूप में है जो पूरा का पूरा यह बहुत ही सुन्दर जंग है और आपको मेरे हिसाब सेहां पर आना चाहिए एक बार जरूर क्योंकि यही प्राचीन हस्तनापूर के मंदिर है यहां पर भी हमें एक शिवजी का मंदिर नजर आया है जो की बाद में बनाया गया है यह पहले से प्राचीन नहीं है अभी आप चलते हैं सामने इसमें और देखते हैं पंड़ि जी से बात करनी को सिश्ष करते हैं मंदिर के अंदर एंट्री कर चुके हैं और हमने पंड़ जी से बात करते हैं अभी इसके बारे में जानते हैं इसके इतियास के बारे में तो देखते हैं पंड़ जी हमें क्या बताते हैं आगे बारे में मंदिर अंदर से बहुत खुब शूरत था और यह जहनती माता शक्ति पीट मंदिर है जिसकी पांडव लोग पूजा करते थे यह जहनती माता पांडवों की कुल्दे भी हुआ करती थी जब पांडव इसी मंदिर में पूजा करने आया करते थे तो हमाएं मंदिर के अंदर और आप देख सकते हैं हम पंड़र जी के पास बैटे में पंड़र जी आप क्या नाम है मेरा नाम आचार ब्रजेश कमार सुकला है जी तो आप हमें थोड़ा से यहां के मतलब इतियास के बारे में बताईएगी लोगों के यहां पे मंदिर में क्यों आना चाहिए और क्या यहां का इतियास है यहां का इतिहास यह है कि यह है महाँ भारत कालीन जो नगरी थी हस्टिनापूर महाँ भारत में हस्टिनापूर का ब्रतान दाया था जहां के राजा धरतराश्ट थे तो उसके बाद युदिश्टिर हुए तो वहां का जो ब्रतान दाया था यह वही हस्टिनापूर है देवी थी और देवी भागवत महापुराणों में इसका वड़न आया है इंक्यामन सक्ति पीठों में से एक सक्ति पीठ है यह मा जैन्ति माता जो है यहां पर माता सती जी की दाई जंगा का अंग गिरा था अच्छा जब माता सती के इंक्यामन पोड़े हुए थे तो इंक्यामन अंग माता सती के जहां जहां पर गिरे हैं वो जाकर सक्ति पीठ बने हैं यहां ये स्वेंटा मसा सρसे पीठ है कुछ हमारे भारत में हैं कुछ हमारे भारत में हैं और कुछ जाके सक्ति पीठ विदेशों में हैं तो इंक्यामन सक्ति पीठों में से एक सक्ति पीठ है इसका नाम जैनती माता सक्ति पीठ है और यहां पर कुमदेश्वर भैरो नाम की सक्ति विराजमान है यहां पर सक्ति विराजमान है और यहां की अदोत सक्तियां है, मां से जो भी भ nouveक्त आता है और जो भी वरदान वांगता है जो भी मनोकामना रखता है जिस संकल्प से आता है। की सारी मनों कामनाएं पूर्ण होती है बिसेश कर नौरात्रों में यहां पर बहुत जो है मेला लगता है और भीड़ होती हमन यग होता है भंडारा होता है पूरे नौ दिन यहां यग चलता है पूरे नौ दिन यहां मा भगवती का दुर का सुषती का पाठ होता है पूजा आपको दिखा देता हूँ कि इसके बारे में देखे आप यह बहुत ही संदर मंदिर और आपको यहां पर जरूर रहना चाहिए और एक बार तो आप यहां पर आगर दर्शन कर सकते हैं आप देख सकते हैं जैसे अभी पंदर जी ने हमें जानकारी दिया है और यह मंदिर काफी सुन्दर है आप देखें मैं आपको इसका एक व्यू दिखा देता हूँ कि यह देखे बंड़ जी ने जैसे बताया रहा कुम देशुवर भैरो बाबा यह देखें आप इनके दर्शन कर सकते हैं जी जिसको भी इस मंदिर के बारे में और यहां की प्राचीनता के बारे में जानकारी लेना है वो सभी भक्त मेरे वाटसप नमबर पर या मुझे कॉल करके जानकारी ले सकते हैं या कुछ भी पूँचना है कोई पूजा पार्ट से लेकर या कोई पूजा पार्ट करवाना है या कुछ भी आपको किसी भी प्रकार की कोई जानकारी पूँचना है जो तसी गर्णा में कोई भी जानकारी पूँचना है तो आप संपर्क कर सकते हैं इस मंदर की जानकारी या कुछ भी आप किसी भी बारे में आपको पांड़त कर्म से कर्मकांड से लेकर पूँचना है तो आप संपर्क कर सकते हैं मेरा नंबर है निर्धन को धन देती हैं और जिसके पुत्र रतनी की प्राप्ति नहीं मां पुत्र रतनी की प्राप्ति भी करती है एक बार मां के दरबार में आईए अरदाफ लगा के मां के दरबार में जाईए आपकी मनों कामना जरूर पूर्ण होगी जै जै सीरा दे जै माता दी जै जै और आप यह देख सकते हैं इसके पीछे कितना घना जंगल है मंदिर के बीचे मंदिर बहुत ही खुब सूरत है आप यह देखिए आपको यहां पर जरूरा नसीए और अपनी मनों कामना जो मागना शाता है यहां पर आकर माग सकता है ऐसा पंड़ जी ने अपने का आया कि उस अब हमने एक और प्राचीन चीज देखी जो कि कुलूब को लोकिमात बाबा का प्राचीन मंदिर है और यह रास्ता आप जो सामने देख रहे हैं यह जंगल के और चला जाता है जो कि यह लगवग 10 किलो मेंटर के रेडियस में फैला हुआ है और यह सारा पहले पुराने प प्लेशी चैनल के इस लोक को हम यहीं पी एंड करते हैं और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तो आपने अगर हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसको सब्सक्राइब कीजिए वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिए और अगर आपको वीडियो अच्छे लेगे तो कमेंट जरूर कीजिए गया ऐसी ही वीडियो बनाते रहेंगे आपके लिए